सब्सक्राइब कीजिए यहिंदी उर्दू शैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों इह जी बुर्दू चैनल में आप सभी पस्भावत है दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने हुआ हुआ कि विंडोस 10 विंडोस 11 PC में अगर आपके वीडियो की जो थम्निल होती है वह चेंज करना है तो इसको पैसे करते हैं हम जो इस वीडियो में सी वीडियो है इसकी जो थम्निल है बाइडिपॉल्ट वही सेट होती है दोस्तों अगर आप इसको जो चेंज करना चाहरे है तो आप इसको इसको ईजली कर सकते हैं इसके लिए आपको एक जो है धो थार्ट पर्टी अप्लिकेशन की ज़रौत पड़ेगी तो अप्लिकेशन वेब्रोजर आप अपने पीसी लाप टॉप में उपन कीजिए इस तरीके से और उपन करने अक बाद यहां पर आपको सिंबल से सर्च करना है टाग एडिटर जी आईटी हब इस तरीके से सर्च कीजिए और इंटरेट कीजिए और उसके बाद आपको यह वाली लिंक ओपन करना है रिलिजस आप यहां पर देख सकते हु जास नलिक को ओपन कीजिए बाद इसका जो फो डाउर्ड हो करने के बाद अब आप उतने वह download file पर right click कीज़े इसको आपको extract करना है extract all पे click कीज़े ठीक है जैसे आप extract all पे click करेंगे आपको जो इस तरह का interface दिखाएगा extract पे click कीज़े और वहाँ पे एक new folder create हो जाएगा जैसे के आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको open कीज़े open करने को अब यहाँ प click कीज़े that's it installation process start हो जागा जैसे वह install complete होगा आपको यह app का simple user interface दिखाए देगा अब यहाँ से अब आपको जो है आपका video file जहां पे आपने safe किया वह location पे आपको जाना है जैसे के मैंने यहाँ पे मेरी video file को safe किया है आप यहाँ देख सके हैं जैसे आप select करेंगे वह file यहाँ पे upload हो जाएगी ठीक है उसके बाद अग यहाँ पे आपको जो है एक add option मिल जागा उसके क्लिक कीज़े अब आप अपनी image को select कीज़े जहाँ पे आपनी image को safe करके रख का आपको option मिल जाएगा आप यहाँ देख सकते इस पे क्लिक कीज़े वह save हो जाएगी ठीक है अब आपकी जो video की जो थमनिल है दोस्तों वह change हो गई है तो हम इसको cross check करेंगे जस्त आप अपनी video file को check कीज़े यह देखे दोस्तों हमारी जो video की जो थमनिल है वह change हो गई है अगर आपके पास suddenly change नहीं हो रही है तो wait कीज़े few seconds उसके बाद आपकी video की थमनिल जो है change हो जाएगी एक चीज़ आपको जहार में रखना है वह process complete होने के बाद आपने जो app को use क्या है थमनिल change करने के लिए वह app भी आपको close करना है तभी जाके changes apply हो जाएगे ठीक है अग आप अपने video location में आपको जाना है इस तरीके से और आप अपना video select कीज़े और just नहां पर आपको जो है remove पे click करना है ठीक है अगर आपको अपकी थमनिल को remove करना है तो उसके बाद safe पे click कीज़े वह settings जो है change हो जाएगे उसके बाद आप अपना app close कीज़े close करने के बाद आ यह video location पे आप जहां पे चेक कर सकते हैं आपकी जो वीडियो की थमनिल है वह 100% change हो जाएगे पहले activities जो थी वही हो जाएगे आप यह पे देख सकते हैं यह एक easy और simple method है दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ जाओ तो दोस्तों लाइक कीज़े शेर कीज़े और